आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
है स्टूडेंट्स तो जो क्वेश्चन आज हम यहाँ पे सॉल्व करने जा रहे हैं, उस क्वेश्चन में यहाँ पे हमसे क्या पूछा गया है? क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि when an inert gas is filled in the place in the place of vacuum in a photo cell तो तब मेरे पास फोटो इलेक्ट्रिक करंट पे क्या इफेक्ट होता है, उसके ऊपर मुझे यहाँ पे कमेंट करना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करूँ फोटो इलेक्ट्रिक करंट की तो यहाँ पे अगर हम बात करें एक फोटो इलेक्ट्रिक सेल की तो फोटो इलेक्ट्रिक सेल मेरे पास यहाँ पे क्या होता है? एक सील्ड ग्लास ट्यूब होती है। एक सील्ड ग्लास ट्यूब होती है मेरे पास। यहाँ पे एक मेटल प्लेट मैंने जोड़ी होती है। एक मेटल प्लेट मैंने यहाँ पे जोड़ी होती है, जिसको मैं यहाँ पे हेल्प से चार्ज वार्ज भी इसके ऊपर डाल सकता हूँ। Positively charge negatively charge etcetera etcetera बाहर मेरे पास होता है एक लाइट सोर्स यहाँ पे मेरे पास क्या होता है? एक लाइट सोर्स जैसे कि मैंने डिस्कस किया, ये एक सील्ड ग्लास ट्यूब है। एक सील्ड ग्लास ट्यूब है। जैसे मेरे पास कैथोड रे ट्यूब्स होती हैं सेम वही डिज़ाइन मेरे पास यहाँ पे फॉलो होता है। तो ये सील्ड ग्लास ट्यूब है और इसके अंदर मेरे पास जनरली वैक्यूम प्रेजेंट होता है। ठीक है, यहाँ पे मेरे पास वैक्यूम प्रेजेंट होता है। तो क्या होता है, इस सोर्स से मेरे पास यहाँ पे फोटॉन्स आते हैं। इस सोर्स से यहाँ पे फोटॉन्स आते हैं, जो फोटॉन्स इस मेटल के ऊपर स्ट्राइक करते हैं। और अगर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होने वाला होता है तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट हो जाते हैं। यहाँ से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो जाते हैं। और मेरे पास इस साइड पे, इस साइड पे जो मेरे पास कलेक्टर प्लेट होती है, वो इलेक्ट्रॉन को यहाँ पे उठा लेती है और यहाँ पे बाहर एक सर्किट जोड़ के हम इसमें से करंट यहाँ पे मेजर कर लेते हैं। तो ये मेरे पास होता है बेसिक सेटअप किसी भी फोटो इलेक्ट्रिक सेल का, जिसमें हम यूजुअली वैक्यूम यहाँ पे यूज़ में लेते हैं। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि अगर हम वैक्यूम को रिप्लेस कर दें एक आइडियल गैस से तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट के ऊपर मेरे पास यहाँ पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, यानी रेट ऑफ चार्ज फ्लो पे मेरे ऊपर यहाँ पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर हम आइडियल गैस डाल देते हैं, अगर मैंने यहाँ पे आइडियल गैस डाल दी तो होगा क्या कि यहाँ पे मेरे पास इलेक्ट्रॉन्स रिलीज हो रहे हैं और इलेक्ट्रॉन्स होते हैं मेरे पास एनर्जेटिक पार्टिकल्स। तो जब भी वो आइडियल गैस के मॉलिक्यूल के कॉन्टैक्ट में आएंगे इलेक्ट्रॉन्स, अगर हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स मेरे पास इसके कॉन्टैक्ट में आएंगे तो ये जो आइडियल गैस का मॉलिक्यूल होगा ये भी मेरे पास आयोनाइज हो जाएगा। अगर हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स इसको स्ट्राइक करेंगे तो इसके शेल से भी वो कोई इलेक्ट्रॉन इजेक्ट कर लेंगे, तो मेरे पास ये गैस क्या हो जाएगी, आयोनाइज हो जाएगी। तो आयोनाइज होने से यहाँ पे दो फायदे हुए। फ़ायदा क्या हुआ मेरे पास, एक तो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन और आए सिस्टम में और इलेक्ट्रॉन आ गए। एक तो इस इलेक्ट्रॉन ने स्ट्राइक किया था और इसके इलेक्ट्रॉन को बाहर कर दिया था, तो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन मेरे पास सिस्टम में आए हैं, यानी चार्ज मेरे पास फ्लो जो हो रहा है वो वैसे ही बढ़ गया, यानी करंट मेरे पास वैसे ही बढ़ गया। और हुआ क्या, इलेक्ट्रॉन के जाने से ये जो एटम था, ये जो मॉलिक्यूल था, ये भी तो चार्ज हो गया, तो यहाँ पे मुझे चार्ज्ड एटम भी मिल गया। मुझे क्या मिल गया, चार्ज्ड एटम भी मिल गया।
तो इलेक्ट्रॉन तो मुझे मिले ही मिले, मुझे चार्ज एटम भी मिल गया। तो अगर मेरे पास इस ग्लास ट्यूब के अंदर चार्ज स्पीशीज़ का नंबर बढ़ जाएगा, क्या हो जाएगा? चार्ज स्पीशीज़, चाहे वो इलेक्ट्रॉन हो, चाहे वो चार्ज एटम हो, चार्ज मॉलिक्यूल हो, तो अगर चार्ज स्पीशीज़ का नंबर बढ़ जाएगा, यानी करंट, जो करंट कैरिंग मेरे पास यहाँ पे पार्टिकल्स हैं, जो चार्ज पार्टिकल्स हैं वो अगर इंक्रीज हो गए तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे प्लेट जो हमारी होती है ये एक पोटेंशियल के ऊपर फिक्स्ड होती है। तो अगर यहाँ पे फ्री चार्ज पार्टिकल्स भी क्रिएट हो जाएँ तो प्लेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाएंगे और करंट वहाँ पे फ्लो होने लगेगा। तो इनिशियली अगर मेरे पास इलेक्ट्रॉन्स थे जितने नेचुरली इस प्लेट से निकलने चाहिए, तो अब क्या हो गया है, अभी और इलेक्ट्रॉन और आ गए हैं और कुछ चार्ज पार्टिकल और आ गए हैं, तो चार्ज पार्टिकल के नंबर में इंक्रीज हुआ है, जिसकी वजह से फोटो इलेक्ट्रिक करंट यहाँ पे डेफिनेटली इंक्रीज करेगा, क्योंकि यहाँ पे चार्ज पार्टिकल्स ही इंक्रीज हो गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मेरे पास इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी photo electric current is increased, और यही ऑप्शन बी मेरे पास इस क्वेश्चन का सही आंसर भी होगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।